सिनेमा उतना ही अधिक सार्वभौमिक होगा जितना अधिक वो अपनी क्षेत्रीयता को समेटे होगा। ऐसे सिद्धांत पर भरोसा करने वाले Rishabh Shetty ने एक बार फिर अपनी फिल्म कांतारा में यक्षगान, भूताकोला, देवराधाने, नागराधाने और कंबाला के साथ साथ लोक संस्कृतियों और लोक कथाओं को अपनी फिल्म में जगह दी। पर्यावरण संरक्षण यानी पर्यावरण को बचाने, सामंतवाद और जंगल की जमीनों को लगातार खत्म किए जा रहे जैसे बड़े मुद्दों पर केंद्रित इस फिल्म का रिव्यू मैंने छह पॉइंट्स बना करके किए जो इस तरह। पहला, कहानी, फिल्म कहना क्या चाहती है, इस फिल्म में क्या अलग है, फिल्म के सवाल क्या हैं, फिल्म में क्या अच्छा है क्या बुरा, और अंत में हम आपको ये बताएंगे कि इस फिल्म को देखें कि ना देखें। इन पॉइंट्स की अच्छे से डिटेलिंग के लिए आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। आइए रिव्यू शुरू करते हैं। नमस्कार, the focal length में आपका स्वागत है। हम सीधे आते हैं अपने पहले पॉइंट कहानी पर। तो क्षेत्र में प्रचलित किंवदंतियां, मिथक और वनस्पतियों की सामूहिक स्मृति से बहने वाली मान्यताएं ही कहानी की कथा का मूल आधार हैं। ये फिल्म लोक की अनूठे लोकाचार की गहरी समझ से चिन्हित है, जिसमें कहानी का आधार अठारह सौ सैंतालीस का है, जब एक राजा ने पंजुरली देवता के कहने पर, जो कि आदिवासियों या कहें गांव के देवता हैं, इनके कहने पर राजा ने जंगल में रहने वालों को जमीन का एक बड़ा टुकड़ा सौंप दिया और बदले में देवता ने राजा को शांति और समृद्धि दी। लंबे समय से चलती आ रही इस शर्त को जो कोई भी उल्लंघन करता है, देवता क्रोधित होकर उसे तत्काल दंड देता है। लेकिन अब कई पीढ़ियों बाद राजा के उत्तराधिकारी, जो कि लालच और सत्ता के नशे में धुत हैं, चाहते हैं कि सारी जमीन शाही परिवार को बहाल कर दी जाए और इसके लिए वो हर संभव प्रयास करता है। इसी बीच जंगल की जमीन पर नियंत्रण करने के लिए गांव का सबसे बड़ा दुश्मन एक फॉरेस्ट अधिकारी मुरलीधर आता है, जो कि सरकार के आदेश का आंख मूंद कर पालन करता है और इसे लगता है कि यहाँ जंगल में रहने वाले लोग वन संपदा को लूटने और तस्करी करने के लिए अपनी संस्कृति का उपयोग करते हैं। फिल्म का नायक शिवा, जो कि गांव वालों का भी नायक है, उसकी एक प्रेमिका है जो कि उसी गांव की लड़की है, वो भी फॉरेस्ट विभाग में भर्ती हो गई है और जंगल की जमीन का सर्वेक्षण करने के लिए विभाग की मदद करती है। कुल मिलाकर पूरी फिल्म और इसकी कहानी मनुष्य बनाम प्रकृति के मुद्दे से संबंधित है, जो कि उस क्षेत्र की संस्कृति और अनुष्ठानों में डूबी हुई है। इस कहानी को लिखा है Rishabh Shetty ने। इस फिल्म की कहानी अपने सबसे खतरनाक मोड़ पर वहां पहुंचती है जब जमीन को बचाने का प्रकरण शुरू होता है। तो शिवा जमीन को बचा पाएगा या नहीं, इसके लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी, जो कि एक रोचक घटना है।
बात करें कि Film kahana Kya Chahti Hai, तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि पूरी फिल्म मनुष्य बनाम प्रकृति के मुद्दे से संबंधित है और आज के संदर्भ में ये बहुत बड़ा मुद्दा है जहां मनुष्य लगातार प्रकृति के हर पहलू को नष्ट करने के लिए आमादा है। फिल्म में समय तो थोड़ा पीछे का लिया गया है, लेकिन ये फिल्म आपको आज के समय से कैसे परिचित कराती है, ये फिल्म का कमाल है। जैसे फिल्म में नायिका को, जो कि उसी गाँव की है, जैसे तैसे पढ़ती लिखती है और ट्रेनिंग पूरा करके फॉरेस्ट विभाग में भर्ती हो जाती है और उसी से कहा जाता है कि वो गांव वालों को पीछे हटने के लिए कहे ताकि गांव वालों की जंगल में रहने की आज़ादी को कम किया जा सके। ये सीन देखते ही आज के तमाम मुद्दे सामने नजर आने लगते हैं, चाहे वो कश्मीर हो या किसानों वाला मुद्दा, जिसमें पुलिस या आर्मी में भर्ती उन्हीं के बेटे उन पर लाठीचार्ज करने, उन पर अश्रु के गोले फेंकने, पानी की बौछारों से उनको पीछे हटाने या अंत तक गोली चलाने के लिए भी मजबूर हैं। बाकी अगर मोटे तौर पर देखा जाए तो फिल्म लगातार ये कहती नजर आती है कि आदिवासियों से उनका जंगल न छीना जाए। बात करें इस फिल्म में क्या अलग है, तो और फिल्मों की तुलना में इस फिल्म में कुछ खास अलग नहीं है, बल्कि कहीं-कहीं ये फिल्म खुद ही कुछ खास फिल्मों से प्रभावित नजर आती है। जैसे इसको देखते समय आपको पुष्पा फिल्म जरूर याद आएगी। बस एक चीज इस फिल्म में मुझे अलग लगी कि पुराने समय में सेट होने के बावजूद ये फिल्म लगातार आज के समय की बात करती है, आज के समय में घट रहे दृश्यों को प्रेजेंट करने की कोशिश करती है। बात करते हैं कि इस फिल्म के सवाल क्या हैं, तो फिल्म लगातार आदिवासियों के अस्तित्व पर सवाल उठाती है कि क्या विकास के नाम पर आदिवासियों से उनका जंगल छीन लेना चाहिए। जंगल वास्तव में है किसका? वहां रहने वाले आदिवासियों का, जो अपना हर सुख दुख जंगल से साझा करते हैं, या सरकार का? जंगल और जंगल में रहने वाले लोगों की संस्कृतियों को समेटे ये फिल्म आसानी से जहन में अपनी जगह बना लेती है। अब बात करते हैं कि फिल्म में क्या अच्छा है क्या बुरा। तो फिल्म में कॉमेडी सेंस बहुत अच्छा है, फिल्म का क्लाइमैक्स बहुत अच्छा है, फिल्म की स्पीड तो काफ़ी तेज है, लेकिन कहानी बहुत स्लो तरीके से आगे बढ़ती है। ये फिल्म का माइनस पॉइंट है। बाकी फिल्म में rishabh shetty का बहुत योगदान है, क्योंकि इन्होंने ही इस फिल्म को लिखा है, इन्होंने ही डायरेक्ट किया है और इन्होंने ही मुख्य पात्र की भूमिका भी निभाई है। एक्टिंग और डायरेक्शन का काम तो इनका ठीक ठाक था, मतलब अच्छा था। मैं ठीक ठाक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो इनका तीसरा पॉइंट था लिखना, उसमें काफ़ी कमज़ोर हो गए हैं, क्योंकि लोक संस्कृति को दिखाने के उत्साह में ये लोक प्रथाओं को ग्लैमराइज करने के चक्कर में बह गए हैं। व्यावसायिक ढांचे के माध्यम से दर्शकों को खुश करने के प्रयास में फिल्म की कथा का मुख्य कर्षण खो गया है, जिसकी वजह से बहुत सारे मुद्दे कमजोर हो गए हैं। बात करें एक्टिंग की तो उसमें भी इन्होंने अच्छा काम किया है, बस हर जगह जो अपनी आंख बड़ी कर लेते थे उसके बजाय कोई और मुद्रा ये कर सकते थे। कानून का पालन करने वाले फॉरेस्ट अधिकारी के रूप में किशोर ने अपने चरित्र, जो कि व्यवस्था, राजनीति और लोगों की समस्याओं के बीच में फंसा हुआ है, इन्होंने निभाया तो बखूबी है, लेकिन इनके हृदय परिवर्तन वाली बात थोड़ी और मजबूती से आनी चाहिए। विश्वासघाती जमींदार के रूप में Achyuth Kumar का काम अच्छा था। बाकी पूरी फिल्म में जितने एक्टर्स थे सबको जो काम दिया गया था सबने बखूबी निभाया, लेकिन ये आदमी जितनी बार फिल्म में आया है एक अलग तरीके का एक्सपीरियंस देकर चला गया है। इस फिल्म में सबसे खराब जो हमें लगा वो ये कि ये फिल्म बात तो करती है अहिंसा की, लेकिन हर जगह हिंसा, हर जगह हिंसा। मतलब कोई ये नहीं कहता है कि ये मत कर, सब लोग यही कहते हैं मार दे मार दे। हर बात का फैसला मार काट से ही नहीं होता है। इस नज़रिए से देखा जाए तो यह फिल्म थोड़ी सी चूक गई है। और अब अंत में बात करते हैं कि इस फिल्म को देखें कि ना देखें। तो ऐसे मुद्दों पर बहुत कम फिल्में बनती हैं। मौका मिलते ही ये फिल्म आप ज़रूर देखिए। मैं हर फिल्म के लिए नहीं कहता, लेकिन ये फिल्म अगर आप नहीं देखेंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत आपके लिए छूट सा जाएगा। बाकी अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और जैसा इन भाई साहब ने किया है आप भी कमेंट बॉक्स में जाकर बताइए कि मैं अगली किस फिल्म का रिव्यू करूं। धन्यवाद।